आप सभी लोगों को पताएगी है ऐसा ही भरती पेपर होने के बाद से बहुत तर्चाओं में रही है इसकी उपर कई वार हमने प्रियास की है ताकि जो फर्जी वाड़ा ये सामने आ सके ऐसा ही भरती के अंदर ऐसे ऐसे बेरतियों का चैन हुआ है जिनको हमारे देश के संसे का मुद्धा है सब को पता है इसमें पारदर शिता की एक बहुत कमी है और जो सक्षम लोग हैं वो आज भी बाहरी डोल रहे हैं और जो फर्जी वाड़ा के लोग हैं वो भी 200 से जाता करीब करीब उनकी संक्या 300-400 बताई जा रही है वो सारे लोग अगर सिस्टम के अ इसका प्रति पूरी ब्रोगनी चाहिए ताकि निस्पक से जाच हो सके लोगों को जिनों ने अच्छे से वहार किया है और फिलाल प्रटुए जल्दी जल्द वाजी कर रही है कि इन लोगों को चैन देकि इनका इनको जल्दी से जल्दी इनकी भरती को पूरी की जाए इस क्या क्या मांगे हैं आपकी कहा कहा से लोग यहां पर आयो हैं किस सीच को लेकर आप धढ़ना दे रहे हैं आज देखे पूरे राजस्तान से लड़के आयो हैं पीडित अप्यरती हैं सारे और ऐसा ही बढ़ती जो आर्पीएस सी द्वारा 13 सितंबर से 15 सितंबर 2021 तक आयो जित की गी थी उसके संबंद में आयो हैं और जैसा कि आप सब जानते हैं और हम भी पीडित हैं और आपको ये बात देना चाहता हूं कि ये शुरुवात से भरती विवादों में रही है इसमें 11 तो एफ आयार दर्ज हैं उसमें साथ में चार चीट पेस हैं लेकिन कोई कारेवाई नहीं कहीगी असीट तक नामजद हैं दोस्तों के बाहर इसमें आरोपे भी बनाए गए इसके बाद और ये संचे घड़ा होता है सरकार भी होता है कि क्यों और दूसरा अभी हाली में करण्ट का इस्यू यह है कि और पेसी के द्वारा जो अंतिम चैनी सुची जारे की गिए उसमें 700 तेसिल से 105 अब बेढ़ती हैं और पूरे जालोर जिले से 200 प्लस अब बेढ़ती हैं क्या उनका च क्योंकि जो अंतिम सुची अभी डीवी के लिए जारी की गी हैं उसमें जिलेवार सुची नहीं जारी की हैं तो एक संचे बेढ़ता है क्योंकि यह चाते हैं कि जो यह गपला हुआ है जो भी धांदली हुई है ब्रस्ताजार हुआ है इसको एक दमन की नीती के तहर देखा जाहा रहा है और दबाया जा रहा है क्योंकि जैसे ही लिश्ट जिलिवार होगी तो सब को पता चल जाएगा कि जालोर जिले से कितने होई और हम तो यहिए चाहते हैं हम यह नहीं चाहते हैं कि जालोर के how हैं हम इसांचों से कितने सेलेक्टेड है थानेदार क्योंकि यदि अभ्यार्ति सही है तो कोई दिक्कत नहीं है और यदि अभ्यार्ति ही फर्जी हैं तो ये पुलिस प्रशाशन में एक एहम ओदा है पुलिस उपणिरिक जो कि समाज के बीच डारेक्ट कनेक्टेड है और राजस्तान सरकार हो या कोई सी भी सरकार हो उससे डारेक्ट जनता के बीच का लिंक होता है इसलिए हम चाहते हैं कि जो भी साचोर से बंदे हैं और एक पारिवारिक बंदे हैं जो भाही बैन हैं देवर बाबी का रिस्ता है साडू का रिस्ता है तो उनके संबंद में भी जाज की जाए और दूसरा सबसे बड़ी बात राजस्तान उपनिरिक्स बर्ती का पहला टोपर नरेश कुमार वो उस एरिये से विलोंग करता है जहां पेपर सरगना है और सबसे बड़ी बात यह है उस विद्याले में वो कारिय उठाना एक लाजमी इसलिए है क्योंकि RPSC के सदस्से रामुराम रायका जी उनकी बेटी शोबा रायका पांच वी रेंग के साथ चैनित होती है जो कि लड़कियों में फस्ट रेंग हो और दूसरा उनका लड़का दोनु सगे भाही बैन देवेस रायका चालीस रेंग के साथ चैनित होता है क्या क्या हो क्या रहा है मतलब टोप रेंग अपने ही परिवार में बेटे-बेटी को दे रहे हैं और सदस्से होते हुए और दूसरा बावुलाल कटारा जी मेंबर्स रहते हुए एट परजेंट जो की पेपर लीग परकनन में और बरकास्त में हुए है और डॉट्फुल भी है और गिरफ्तार होने के बावजूत उन्होंने पहले है साइभधि के इंटर्वि ön regard ये सेंको छत्रों के तो मतलब वह रेक जितने उन्होंने इंटर्व्य लिए हैं वो भी संसे पैदा करते हैं वो संदेशील हैं क्या उन्होंने लेंदेन नहीं की होगी क्या वहां उनका आच्रेन करप्ट नहीं रहा होगा तो उनकी भी जांच होनी चाहिए और यह जो इन्होंने जल्दबाजी में नियुक्ति के लिए यह आतुर्ता बनाई हुई है हम जरकार से चाहते हैं निवेदेन हाथ जोड़ के CM साब आप के लिए यह 400-500 थानेदान जो आर्सो में से भरजी चाहिए नहीं तो है यह अनुमानी ते आकड़ा है और यदि आप इनके सत्ते तगी जांच करवाते हैं तो साइद ही यह हकीकत भी हो सकती है और यदि आप टोप 1 से लेके टोप 100 तक आप जांच करवाते हैं तो 80-85% लड़के ऐसे होंगे जिनको तो कोई योग्यता का कोई क्राइटेरिया उनके लिए फिक्सी नहीं करता यह पोस्ट जो ऐसा ही किया है के लिए डिजर्वी नहीं करती और एक से 10 रेंक तक यह आप जांच करोगे तो साइद उन अब बेरतियों को डूंडने के लिए एक आपको दूर्बीन की आवशकता होगी जो दूर-दूर तक देखने पर भी दिखाई ना दे इसलिए हम यह चाहते हैं कि सरकार संग्यान लेश मेटर में यह मेटर पूरे राजस्तान के गलियारों में चर्ची थे आज सांचोर जो कि एक सम्मानित जिला जिसको कोई जानता नहीं था भविसे के जिला बनेगा वो उस तैसिल को कोई जानता नहीं था आज इन पेपर सरगनाओं ने इन बरतियों बेरोजगरों के दलालों ने इस सांचोर को इतना हाइलाइट कर दिया है कि सांचोर के नाम से लोग दरने लग गए है राजस्तान का हर बच्चा बच्चा अंगुटा टेक व्यक्ति भी आज नरेगा का मजदूर भी ये बात करता है कि मैं अपने बेटे को सांचोर बेज़ दूं क्या ये क्या चल रहा है ये सांचोर वाले में इता सांचोर वाले सारे फर्जी है सांचोर में चंद समुदाए कि चंद लोग ये फर्जी वाड़ा करते हैं और पूरे सांचोर को बदनाम करते हैं इसलिए सांचोर के जन परधिनी दियों से भी मैं निवधन करूंगा कि इन फर्जीयों का आप साथ ने दें इन फर्जीयों के खिलाब आवाज उठाए ताकि आपकी जो एक सांचोर की लोगों के परती चवी बनी हुई थी सत्यपूर नाम से वो वापस बरकरार रहे लेकिन जो ये सांचोर जो आगे आपने सांच लगा रहा है ये आगे हटा देंगे लोगों के मन में ये है अगर सरकार अगर आप भी आपकी मांगे नहीं मानती है तो आप आगे क्या कदम उठाएंगे ऐसी बात है जिसा सरकार पर हम में फूर्ण विश्वास है कि सरकार अमारे इत्मे नेरने लेगी इसकी निश्वक्स जाज करवाएंगे वर्ती की जो योग अब्यारती है उनको न्युक्ति देंगे और यदि सरकार ऐसे नहीं करती है तो फिर हम दिल्ली दूर नहीं है हम सुप्रीम कोट जाएंगे संसच जाएंगे जहाँ भी जाना होगा लेकिन वर्ती में आयोग अब्यारतियों को हम सम्म्मलित नहीं होने देंगे करवाई है आयोग्यों को न्युक्ति जी जा रहे हैं रामुराम रायका जी है उनके बेटे-बेटी लग रहे हैं दबावुला लकटारा जी के बतीजे संबली तो रहे उसमें परिवार बात चल रहा है तो हम गवर्मेंट को यह भी बता देंगे यह भी सबक सिखा देंगे कि चुनाव आ रहे हैं चुनाव सामने हम बता देंगे कैसे जीता जाता है कैसे मंत्री कैसे बना जाता है यह हम उनको बता देंगे